भारत और नेपाल देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण हो रहा है। और इस तरह के जो युद्ध अभ्यास होते हैं ना, उनके बारे में एक सामान्य जानकारी अपने पास रखा करिएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। और आपको बता दूं 2011 में पहली बार ये हुआ था, 2011 से इसकी शुरुआत हुई थी। एक बार ये भारत में होता है, फिर दूसरी बार आप देखेंगे ये कहाँ होता है, नेपाल में, फिर उसके बाद भारत में, फिर नेपाल में, इस तरह से क्रम लगा रहता है। और नेपाल को अगर आप लोग देखना चाहें ना, तो आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है एशिया में, और एशिया में ही आप देखेंगे नेपाल आपको देखने को मिल जाएगा। और नेपाल की अगर हम लोग राजधानी की बात करें तो काठमांडू इसकी राजधानी देखने को मिल जाएगी। हमारे उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम और आपका पश्चिम बंगाल, पांच राज्यों की सीमा लगती है हमारी किससे, नेपाल से। और अगर हम लोग सीमा की बात करें तो आप देखेंगे एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा लगती है हमारी नेपाल से, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और भारत की राजधानी की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि नई दिल्ली है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और संयुक्त भारत और नेपाल की सेनाओं के बीच भारत सेना नेपाल संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास के सोलहवें संस्करण सूर्य किरण सोलह का आयोजन नेपाल में सल झंडी के नेपाल आर्मी बैटल स्कूल में किया जा रहा है, ठीक है। और ये आप लोग याद रखिएगा, ये नेपाल में हो रहा है, ये सोलहवां संस्करण है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। यह भारत और नेपाल के बीच प्रतिवर्ष आयोजित होने वाला एक सैन्य अभ्यास है। और इस अभ्यास का उद्देश्य क्या है, क्योंकि आप देखिए किसी उद्देश्य के साथ तो ये सैन्य अभ्यास होगा, होता होगा ना, तो दोनों देशों के सैनिकों द्वारा दुर्गम पर्वतीय क्षेत्रों में सैन्य संबंध स्थापित करना इसका उद्देश्य है, और आपदा प्रबंधन के तहत मानवीय सहायता प्रदान करना भी इसका उद्देश्य है। उग्रवादी विरोधी, उग्रवाद विरोधी अभियानों के संचालन के दौरान प्राप्त हुए अनुभवों को साझा करना एक दूसरी सेना के साथ, ये भी इसका उद्देश्य है। और दोनों देशों की सेनाओं के बीच अंतर संचालन क्षमता विकसित करना तथा अनुभव साझा करना भी इसका उद्देश्य है। सूर्य किरण के पंद्रहवें संस्करण का आयोजन भारत के उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में हुआ था। एक बार आप लोग उत्तराखंड देखना चाहें तो ये उत्तराखंड है, और आप देखिए इसकी सीमा चाइना से भी लगती है, नेपाल से लगती है। राज्यों में आप देखें हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश से लगती है, और उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था ये उत्तराखंड। यहाँ आप देखेंगे विधानसभा में सत्तर सीट है, राज्यसभा में आपकी तीन सीट है, लोकसभा में पांच सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। तो छोटे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, प्रीलिम्स, प्रीलिम्स में पूछ ले UPSC एम और स्टेट PCS में कि जो सूर्य किरण युद्धाभ्यास हुआ है इसका उद्देश्य क्या था, ये पहली बार कब हुआ, ये कौन सा संस्करण था, कहाँ किया गया है, इस तरह के नॉर्मल ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है।